हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे से होंगे। Billu didi ki duniya में आप सबका स्वागत है। ये जो आप देख रहे हैं ये हैं Sansevieria के प्लांट्स, जिनको कि स्नेक प्लांट भी कहा जाता है और इनको मदर इन लॉ टंग भी कहते हैं। मुझे नहीं पता इनको ऐसा क्यों कहते हैं, बट इनका ये नाम भी है। तो चलिए, ये मेरे एक ही प्लांट के इतने सारे पौधे हैं। सिर्फ एक प्लांट था मेरे पास और इस एक प्लांट से इतने सारे प्लांट्स मैंने बनाए हैं कुछ ही महीनों में। तो मैं आज आपको बता रही हूँ इस प्लांट को किस तरीके से आप रिपॉट कर सकते हैं और जो इसके बेबी प्लांट्स आते हैं या जो इसके न्यू प्लांट्स इसमें आ जाते हैं उनको आप किस तरीके से अलग कर सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर जो है मिट्टी बिल्कुल सूखी हुई थी तब मैंने इसको निकाला है, तो लेकिन फिर भी अंदर से थोड़ी थोड़ी गीली है मिट्टी। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये पूरी की पूरी एक लीफ है जिसका कि रूट्स आ गई हैं। रूट्स आप देख रहे हैं सभी में अच्छे से रूट्स बनी हुई हैं, पर बहुत ज़्यादा नहीं है। सबसे अच्छी बात इस प्लांट की ये होती है कि ये बहुत ज़्यादा केयर नहीं मांगता है। इसको आप भले ही खाद मत दो, इवन आप हफ्तों तक पानी नहीं दोगे तो भी ये ज़िंदा रह सकता है। इस प्लांट की सबसे अच्छी बात यही है कि इसको बिल्कुल भी केयर की ज़रूरत नहीं होती, पर अगर आप इसको केयर देते हैं तो ये बहुत ही जल्दी ग्रो करता है। तो बस मैंने यहाँ पर सारे प्लांट्स को अलग कर लिया है और आप देख रहे हैं उसमें एक छोटे से प्लांट के अंदर ही एक नया प्लांट आ गया है, उसमें भी रूट्स आ गई हैं। यहाँ पर अब मैंने मिट्टी ले ली है और जो इस गमलों में से निकली थी, इन सारे गमलों में से, उसके अलावा मैंने इसमें थोड़ी और मिट्टी मिलाई है। इसके बाद मैंने इसमें मिलाई है रेत। जी हाँ, जो वो मकान वगैरह बनाने में काम आती है रेत, वही रेत इसमें मिलाई है मैंने थोड़ी सी, क्योंकि ये ड्राई एरिया का प्लांट है तो इसमें रेत थोड़ी सी आप मिला लेंगे तो ये ज़्यादा अच्छे से ग्रो रहता है। इसके बाद मैंने इसमें मिलाई है थोड़ी सी खाद। खाद आप चाहें तो कोई भी मिला सकते हैं, जो हम नर्सरी से लेकर आते हैं वो खाद भी मिला सकते हैं या हमारी घर पे बनी हुई खाद भी मिला सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें मिलाई है थोड़ी सी कोकोपीट। कोकोपीट मैंने ज़्यादा नहीं मिलाई है, पर हाँ आप चाहें तो इसमें अपनी घर की बनी हुई कोकोपीट भी मिला सकते हैं। जैसे कि जो नारियल के छिलके होते हैं हम उनको भी इसमें तोड़कर और टुकड़े करके डाल सकते हैं, तो वो भी एक तरीके से कोकोपीट का ही काम करते हैं। और आप चाहें तो इसमें जो नीम के पेड़ की छाल होती है उसको भी टुकड़े टुकड़े करके मिला सकते हैं, उससे भी ये प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो करता है।
अब मैंने यहाँ पर ये ले लिया है, जी हाँ, कैरी बैग ले लिया है मैंने। जो ये कपड़े का कैरी बैग आता है आजकल, इसी को मैंने इसको टुकड़े करके इस पे इसके जो होल्स होते हैं उन पर बिछा दिया है। और इस पर मैंने एक स्टोन्स की, जो पत्थर होते हैं छोटे वाले, उनकी एक लेयर डाली है। सबसे पहले मैंने वो छोटे छोटे पत्थरों की लेयर बनाई है। एक तो मुझे क्योंकि थोड़ा सा पॉट भी हैवी करना था इसीलिए भी, और इससे क्या है आपकी मिट्टी जो है वो जल्दी ड्रेन आउट नहीं होगी। जो उसका न्यूट्रिशन है, मिट्टी में जो पोषक तत्व हैं वो पानी के साथ बाहर नहीं आएंगे जल्दी। तो वो जो खाद आप इसमें डाल रहे हैं प्लांट में, वो प्लांट ही यूज़ करेगा। क्या होता है, कई बार मिट्टी के साथ सब कुछ बह जाता है, प्लांट को न्यूट्रिशन कम मिलता है। जब प्लांट को न्यूट्रिशन कम मिलेगा तो वो उसकी ग्रोथ भी स्लो हो जाएगी। तो बस इसीलिए मैंने सबसे पहले यहाँ पर एक लेयर स्टोन्स की डाली है। अब इससे मेरा गमला भी थोड़ा हैवी हो जाएगा, ये जो पॉट है। तो जब हवा वगैरह जो अभी आजकल गर्मियों में बहुत ज़्यादा चलती है तो उससे ये गिरने का डर भी नहीं रहेगा जब ये हैवी हो जाएगा। तो स्टोन्स की लेयर के बाद मैंने यहाँ पर कुछ मिट्टी के टुकड़े डाले हैं, जो बड़े बड़े मोटे मोटे टुकड़े थे वो मैंने यहाँ पर डाल दिए हैं। और इसके ऊपर अब मैं डालने जा रही हूँ मिट्टी, जो हमने सॉइल मिक्स तैयार किया था इसके लिए, वो मैंने इसमें डाला है। इसके बाद मैंने इसमें डाला है ये जो किचन वेस्ट है, कुछ फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के जो छिलके हैं सारे, बनाना के और जो भी अपने फ्रूट्स वगैरह हम लोग यूज़ करते हैं, एप्पल, बनाना, मस्कमेलन और ऑनियन, जो भी जितने भी जो छिलके होते हैं वो मैंने इसमें डाल दिए हैं। और उसके ऊपर से जो हमने पॉटिंग मिक्स तैयार किया था मिट्टी का, वो मैं इसमें डाल रही हूँ। इसको अच्छे से मैंने भर दिया है, सारा ढक दिया है। अब थोड़े दिनों में ये भी खाद बन जाएंगे, तो जब पौधे को फिर से न्यूट्रिशन की ज़रूरत पड़ेगी तो ये वाली खाद उसके काम आ जाएगी। तो इसके बाद मैंने जो है इसमें लगाए हैं, जो मैंने प्लांट्स के अलग अलग किए हुए थे, लीव्स में जितने भी रूट्स आए हुए थे, तो वो मैंने इसमें एक एक करके लगाए हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ी सी खाद और मिलाई है, तो ये यहाँ पर मैंने इसको लगाना स्टार्ट कर दिया है। स्नेक प्लांट की सबसे अच्छी बात है कि इनको ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, और जब हम इनको केयर करते हैं तो ये बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। वैसे तो ये बिना केयर के भी ग्रो हो जाते हैं अच्छे से, पर जब आप इनकी केयर करते हैं तो ये और अच्छी तरीके से और बहुत जल्दी ग्रो होते हैं। और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसकी लीफ को कहीं से भी काट कर पानी में या मिट्टी में आप डाल देंगे तो वहीं इसकी जो रूट्स हैं वो बन जाएंगी और वो एक नया प्लांट बन जाएगा। तो इसको ग्रो करना बहुत आसान है, ग्रो करना भी आसान है और इसकी केयर भी बहुत सिंपल है। तो अगर आप बिगिनर हैं, आपने जस्ट अभी स्टार्ट ही किया है अपने घर में प्लांटेशन करना या पौधों के साथ समय बिताना, तो आपके लिए ये बहुत अच्छा प्लांट है। सबसे अच्छी बात, ये हमेशा ऑक्सीजन देता है, तो आप इसको इंडोर रख सकते हैं। वैसे तो ये आउटडोर भी बहुत अच्छे से चलता है और इंडोर भी बहुत अच्छे से चलता है, पर आप इसको इंडोर मतलब अपने बेडरूम में रख सकते हैं, लिविंग रूम में रख सकते हैं या बच्चों के कमरे में भी इसको रख सकते हैं। ये वाला मैंने इस तरीके से सजाया है, ये पॉट इसका पूरी लीव्स अलग अलग लगाए हैं और इसी तरीके से मैं एक पॉट और बना रही हूँ। ये मेरे दोनों पॉट्स तैयार हैं। इनको सपोर्ट देने के लिए, जो लीव्स इधर उधर जा रही थी उनको सपोर्ट देने के लिए मैंने इसमें कुछ स्टिक्स लगा दिए हैं, जिससे कि ये सीधे रहेंगे और फिर जब एक बार ये सीधे हो जाएंगे तो फिर ये सीधे ही जाएंगे। आज का मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे comment सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल का बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाले सारे वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाएं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye.